दो हजार तेरह बैच के आईएस अधिकारी अधित्यनेगी ने डीशी शीमला का पदभार संभाल लिया है वे अमीत कश्यप की जगह यह पद संभालेंगे सरकार द्वारा देरात की गई अधिसूचना के तहत 22 अधिकारीं का तबादला किया गया है जिसमें साथ नए आईएस अधिकारीं को डीसी बनाया गया है अधित्यनेगी इससे पहले सदसे सची पॉल्यूशन वोर्ड के पद पर तैनात थे आदेश जारी होते ही अधित्यनेगी ने उपायुक्त शिमला का पदभार संभाल लिया है जबकि अमीत कश्यप को श्रमायुक्त तैनात किया गया है डीसी अधित्यनेगी ने करोना वाइरस से निप्टने के लिए एक जोटता के साथ काम करना अपनी प्राथमिकता माना है जबकि सरकार के उपलब्धियों को जन्त तक पहुचाने के लिए सभी अधिकारियों और कर्मचारियों के साथ काम करने को भी अपनी प्राथमिकता म कारान जनत से मंद्रों में सयोग की अपील भी की है जो जो है थोड़ी सी धीमी पड़ी ती करोना की वज़े से तो उसको जो है थोड़ा सा गती दे सके और इसके अलावा जो सरकार की विभिन लापकारी नीतियां उसको लोगों तक पहुचा है और जाएदा जो है लोगों को सरकार की स्कीम्स का बेनिफेट पहुचा है यह मेरी प्राइटी रहेंगी इतना चलेंजिंग मानते हैं तो अभी दीरे-दीरे मुझे पता चलेगा कि कितने चलेंजिस हैं पर डेफिनेटली राजदानी का डीसी होना अपने आप में बहुत बड़ी अचीव आपाइब का थि-षिर्ट खाएप THAT चले रहते हैं को अजितना और ठाके स्वक्ताम कितना अविक हैवेड भी आपिनेजियूर्बत का डेलूव का अखर रिखम आपणके डेल श्रयरूंग, यह मेरी कर्नेजिस ऑन चलेजिए पeri